तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो पेपर एनालिसिस था physics सेक्शन का 2020 का, वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो इसमें हम लोग इजी, डिफिकल्ट या मीडियम किस पर डिवाइड नहीं करेंगे, क्योंकि इजी, मीडियम और डिफिकल्ट हर एक के लिए जो है अलग अलग हो सकता है। किसी के लिए ज़्यादा इजी क्वेश्चन हो सकते हैं, किसी के लिए डिफिकल्ट ज़्यादा हो सकते हैं। तो हमने डिवाइड किया है पूरे physics को जो 2020 का था, हमने उसको डिवाइड किया है तीन पार्ट्स में। ये physics जो है ये हमारा है 2020 का, इसको डिवाइड किया है हमने तीन पार्ट में, ठीक है। जो आपको पाई डायग्राम दिख रहा होगा। तो इसमें जो 64% है, जो 29 क्वेश्चन हमारे पास आए थे, ये जो है ये है फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस। कैसे क्वेश्चन है ये? Formula based. फॉर्मूला मतलब इसमें मल्टीपल कंसेप्ट नहीं है और कुछ कंसेप्ट नहीं है। मतलब फॉर एग्जांपल आपको पूछा गया था कि फोर्स कितना लगेगा अगर हाफ ऑफ द रेडियस से हम चले जाए, तो फॉर्मूला आपको पता होगा जी का, जी डैश का, G dash is equal to G naught R square upon R plus H का स्क्वायर। तो जैसे आपको ये फॉर्मूला, सारे फॉर्मूला पता होते हैं, तो वैसे ही हमको इस फॉर्मूला बेस्ड फॉर्मूला आपको सारे याद करने, फॉर्मूला आप अभी लगा दोगे आपको आंसर मिल जाएगा तुरंत, कुछ चेंज नहीं करना है, सारे आंसर आपको फॉर्मूला बेस्ड, मल्टीपल कंसेप्ट थे ही नहीं, कुछ भी नहीं। ये 29 क्वेश्चन जो है आप अगर आपका कैलकुलेशन ठीक ठाक स्पीड पे भी है तो आप आराम से 20 टू 25 मिनट्स में खत्म कर सकते थे, ठीक है। अब 11 थे क्वेश्चन जो हमारे थियोरेटिकल क्वेश्चंस थे, जैसे कि रिवर्स बायस पूछ लिया, बेस एमिटर, मतलब थियरी बेस्ड, थियरी, उसमें कुछ कैलकुलेशन था नहीं, ना ही कुछ उसमें ज्यादा कंसेप्ट था, सिर्फ थियरी पता होना चाहिए और थोड़ा सा बेसिक नॉलेज होना चाहिए। तो उससे हम लोग ये 11 क्वेश्चन जो है कर सकते थे, ठीक है। तो ये दोनों मिला के ही आपके पास जो है 40 क्वेश्चन बन जा रहे हैं, ठीक है। 40 इंटू फोर, वन सिक्सटी मार्क्स आपको यही से मिल रहे हैं, अगर आपके सारे कंसेप्ट क्लियर है, अगर आपके सारे कंसेप्ट क्लियर है, अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है सारे, अगर आपको आपने पूरा साल भर जो है physics का थोड़ा सा प्रैक्टिस भी किया है, प्रैक्टिस आपने प्रैक्टिस किया है और physics में आपने क्वेश्चंस लगाए हैं, प्रीवियस ईयर आपने अगर क्वेश्चन किए हैं, प्रीवियस ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी बात मैं आपको आके बताऊंगा कि कितने क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से आए, तो प्रीवियस ईयर कितना कितना इंपॉर्टेंट है करना, ठीक है। और जो पांच क्वेश्चन थे, ये पांच क्वेश्चन, ठीक है, तो ये एप्लीकेशन बेस्ड थे, लेकिन ये भी क्वेश्चन जो थे थोड़े इजी ही टाइप के थे इस बार, ठीक है। एक आध दो क्वेश्चन हर बार डिफिकल्ट टाइप के वन या टू क्वेश्चन आ जाते हैं, लेकिन जब से एनटीए आया है 2019 और 2020 में, तो एनटीए ने डिफिकल्ट क्वेश्चन डालना जो है बंद कर दिया है। नो डिफिकल्ट क्वेश्चन, आपको डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे पेपर में, मैक्सिमम एक या दो डिफिकल्ट क्वेश्चन मिलेंगे आपको पेपर में एनटीए के physics सेक्शन में। क्यों? क्योंकि पेपर कंप्लीट नहीं हो पा रहा था बच्चों का, उसके वजह से जो है इस साल से और पिछले साल से जब से एनटीए आया है, तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि एनटीए जो है डिफिकल्ट क्वेश्चन डालेगा नहीं और आए भी नहीं, ठीक है। तो आप इजीली 170 तो आराम से टारगेट कर सकते हो, अगर ऊपर नीचे हो भी गया तो प्लस टेन माइनस टेन आप पकड़ के चल सकते हो। अगर आपने पूरा साल भर आपका जो भी 32 वीक्स 30 वीक्स बचे हैं, उसमें अगर आपने मुझे बताया अभी, आपको यहाँ से बहुत कुछ सीखने मिलेगा 2020 के पेपर से कि 2021 और 2022 का पेपर कैसे आने वाला है।
जो physics है, आपको गारंटी बता रहा हूँ, physics जो है बहुत ही ईजी लेवल का आने वाला है। ईजी physics आपका आपको पेपर में मिलेगा। तो आपको सिर्फ याद रखना है कि आपको किस किस पॉइंट पे गलती नहीं करनी है और किस किस पॉइंट को आपको स्ट्रॉन्ग करके चलना है और क्या पेपर में गलतियां नहीं करनी है, ठीक है। तो अब आते हैं अगले सेक्शन पे। तो इसमें दिया है कि हमें physics में क्या क्या करना है, ठीक है। तो आपको प्रीवियस 32 इयर्स के जो है सवाल लगाने हैं, ठीक है। 32 इयर्स के सवाल लगाने हैं एटलीस्ट ट्वाइस, दो बार आपको ये सवाल लगाने हैं। तो इससे क्या होगा, आपको पता होगा एमटीजी का या कोई अलग बुक भी आता है अरिहंत के 32 इयर्स के। तो बहुत बच्चे क्या करते हैं, बहुत बच्चे उसमें सिर्फ 10 या 12 इयर्स, कितने 10 या 12 इयर्स के 2006 कोई 2008 से क्वेश्चन लगाता है। लेकिन मैं आपको बताऊंगा आपके पास टाइम है अभी 30 वीक्स है, ठीक है, 30 वीक्स के करीब आपके पास, और physics आपको स्ट्रॉन्ग करना है तो आपको 32 इयर्स के ही क्वेश्चन लगाने पड़ेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्या होता है कभी कभी 1995 मैं अभी देखा रहा था पेपर में, तो कुछ जो पहले के क्वेश्चंस थे 1987, 88 ऐसे जो क्वेश्चन थे, 88 सॉरी 88, 89, ठीक है। तो इस जो इस रेंज के क्वेश्चंस थे 89, तो यहाँ के जो बेस क्वेश्चन होते हैं, मतलब जो थ्योरी क्वेश्चंस होते हैं, तब थोड़ा सा सिलेबस जो है अलग हुआ करता था। लेकिन अगर वहाँ के जो जो सिलेबस कॉमन था पहले, ठीक है, डॉपलर इफेक्ट तो पहले भी था, अभी भी है, तो क्वेश्चन जो है कॉमन थे, तो कभी कभी जो क्वेश्चन वहां से उठ के आ जाते हैं। लेकिन जो 10 टू 12 इयर्स मैंने आपको बताया, ये तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे 110%, 110 टक्के इसमें से आपको आराम से 15 से 20 क्वेश्चन रिपीट हो जाएंगे, ठीक है। कंसेप्ट सेम सेम कंसेप्ट आएगा, मैं आपको लिख के दे रहा हूं, आप इस वीडियो को पॉज करके लिख के ले लीजिए कि 15 से 20% क्वेश्चन 2008 से लेकर 2020, इसमें इन 12 साल में से हर एक साल में से एक या दो क्वेश्चन रिपीट होंगे, ठीक है। सेम कंसेप्ट, कभी कभी तो नंबर भी चेंज नहीं होता। आपने देखा होगा एक क्वेश्चन आया था म्यू ए वाला, ठीक है, जो आपको पूछा गया था आई का वैल्यू, ठीक है, जो साइन आई का वैल्यू होता है, अप्रोक्सीमेटली आई का वैल्यू होता है, तो उसका आंसर म्यू ए था। ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, कुछ ही सालों पहले क्वेश्चन आया था और बहुत बहुत लोगों ने सॉल्व भी नहीं किया होगा, ऐसे ही आंसर मार दिया होगा क्योंकि क्वेश्चन पूरा का पूरा सेम था, ठीक है। तो जी इफेक्टिव के वैल्यू निकालने पूछा था, उस टाइप के तो हजारों क्वेश्चन आ चुके हैं पहले। बेस एमीटर वाला पहले क्वेश्चन आ चुके हैं बेस एमीटर पे भी, ठीक है, आपने देखा होगा उस पर हर साल क्वेश्चन आता ही है। रिवर्स बायस फॉरवर्ड बायस पे क्वेश्चन आया हुआ था। लॉजिक गेट तो बेसिक लॉजिक गेट पूछा तो प्रीवियस ईयर में था लॉजिक गेट, मैंने बताया था आपको गारंटी लॉजिक गेट से एक क्वेश्चन बेसिक वाला जरूर से आया और वो क्वेश्चन आया। इलेक्ट्रोस्टैट से फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन एप्सिलॉन की वैल्यू पूछ ली थी, ठीक है, एप्सिलॉन की एप्सिलॉन की वैल्यू जो है पूछ ली थी। आपको पता होगा एप्सिलॉन अपन एप्सिलॉन नॉट क्या होता है, एप्सिलॉन आर या फिर के, तो आपको इसकी वैल्यू पूछी थी, आपको ये दोनों दिए हुए थे, आपको वैल्यू निकालनी थी। तो ऐसे इजी क्वेश्चन आपको physics में पूछे गए थे, जो थियोरेटिकल क्वेश्चंस भी थे। थियरी में आपको बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चंस, अगर पोटेंशियल जो है वो कांस्टेंट है तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, जीरो। अगर पता होगा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, minus D V by D R, ठीक है। तो ये कांस्टेंट हो गया तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है। तो वहां से आपको ये क्वेश्चन के भी समझ में आ रहा था कि ये क्वेश्चन जो है इजीली सॉल्व हो सकता है। तो ये सारे क्वेश्चंस बहुत इजी थे। यंग्स मॉडुलस पे सीधे फॉर्मूला पे क्वेश्चन पूछ गया, पूछ लिया गया था। मोनोएटॉमिक का सीधा फॉर्मूला पूछ लिया गया था। स्ट्रेस पे मैंने आपको बताया था डायमेंशन पे क्वेश्चन बहुत ईजी आने वाला है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था एग्जाम के पहले। तो स्ट्रेस पे एक क्वेश्चन आया, उसका डायमेंशन पूछ लिया गया। एक क्वेश्चन आया स्क्रू, स्क्रू, स्क्रू गॉच पे, ठीक है, मैंने पहले बताया था आपको कि एक क्वेश्चन वहां से पक्का आएगा और वो आया, ठीक है। तो ये बहुत ही इजी टाइप के क्वेश्चन से डेंसिटी पूछ लीजिए, डेंसिटी जो होती है फॉर्मूला याद कर लो, P M by R T, ठीक है। आप डिराइव कर सकते हो P V N R T, N upon V से एम मास से आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो P M by R T आपको आंसर मिल जाएगा। ऐसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन आपको पूछे गए थे। अल्फा किसका नेगेटिव होता है, मैं आपको एक लेक्चर बना दूंगा, वीडियो लेक्चर, जिसमें हम लोग जो है एक वीडियो लेक्चर में हम लोग पूरा का पूरा सारे थ्योरेटिकल पॉइंट्स लास्ट मतलब थोड़े दिन बाद मैं आपको एक वीडियो डालूंगा और एक टेस्ट भी लेंगे, हम लोग टेस्ट भी लेंगे जिसमें सारे के सारे थ्योरेटिकल पॉइंट जो होंगे, सारे के सारे जो थ्योरेटिकल पॉइंट्स होंगे, मैं आपको वो सारे पॉइंट डिस्कस करूंगा, क्योंकि दो से तीन थ्योरेटिकल पॉइंट जो है कॉन्स्टेंटली हर साल आते ही है और ऐसा नहीं कि कोई नया कंसेप्ट उठ के आता है, वही सारे पॉइंट्स पूछे जाते हैं। तो उस पर भी हम एक लेक्चर जरूर से लेंगे, ठीक है। फिर आपको do solve standard mock papers, ठीक है, आपको मॉक टेस्ट जो होते हैं वो स्टैंडर्ड सॉल्व करने हैं, जैसे कि आपको पता होगा नाम आकाश, एलन, इनका जो physics सेक्शन है आपको ये ढंग से सॉल्व करना है, केमिस्ट्री सेक्शन सॉल्व करना है। बायो में पता है आपको, बायो में कई क्वेश्चन जो है बाहर से होते हैं, छोड़ देना, उसको जज मत करना। physics केमिस्ट्री से आपको जज करना है। अगर आपको physics केमिस्ट्री में यहाँ पे 150 आ रहे हैं तो आपको NEET में आराम से आपको 160 170 आ जाएगा। अगर आप 100 स्कोर कर रहे हो तो आपको 120 130 तक आप, अगर आपने कोई मिस्टेक्स नहीं की तो आप आराम से पहुंच जाओगे। तो आपको स्टैंडर्ड मॉक पेपर सॉल्व करना है, कोई भी आलतू फालतू का नहीं करना है मॉक पेपर सॉल्व, कि मतलब उसके बारे में कोई डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न नहीं है। कभी कभी क्या हो जाता है, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट जो है S C Verma, D C Pandey, यहाँ से क्वेश्चन उठा देगी और डाल देगी, ठीक है। No need to rush behind many books, ठीक है। अगर आप कोई बुक सॉल्व करते आ रहे हो उसी को सॉल्व कीजिए, जो आपके पास मॉड्यूल है उसी को सॉल्व कीजिए। एस सी वर्मा, डीसी पांडे जो फेमस बुक बच्चे लगाते हैं उसको सॉल्व करने की अभी जरूरत नहीं अगर आपने पहले से नहीं की हुई। अगर आपने आधे से ऊपर बुक कर दी तो उसे कंप्लीट कीजिए, अगर नहीं भी की है तो आप कर सकते हो। अगर आपके पास 2020 वाले 2022 वाले स्टूडेंट्स हो आप, अगर 2021 वाले हो तो आप बिल्कुल मत कीजिए, छोड़ दीजिए। आप मॉडल पे फोकस कीजिए, फॉर्मूला रट लीजिए, वो टाइम आप इनऑर्गेनिक में दीजिए, ऑर्गेनिक में दीजिए, बायो में दीजिए, वहाँ पे आपका स्कोर बढ़ जाएगा। क्योंकि यहाँ पे एक या दो क्वेश्चन मैक्सिमम डिफिकल्ट आएंगे या फिर ट्रिकी आएंगे जो वो हम यूज कर सकते हैं। तो आप आराम से 170 मार्क्स का आपका पेपर पूरा इजी और मॉडरेट में ही मिलेगा। Try to finish physics 45 question in 45 minutes.
ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। बच्चे क्या करते हैं, बच्चे एक घंटा दे देते हैं, वन आवर सोच के जाते हैं कि physics में हम लोग देंगे, ठीक है। तो उससे क्या होता है, प्रेशर बिल्डअप होता है कि एक घंटे में नहीं हुआ तो दस मिनट अगर एक्स्ट्रा चले गए, या फिर आप कोई क्वेश्चन में अटक गए, अगर आप कोई क्वेश्चन में अटक गए तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप ऐसा मत कीजिए कि एक घंटा आप डॉट लेके चलो। कभी कभी केमिस्ट्री में एक दो थ्योरेटिकल क्वेश्चन नहीं आके कुछ फॉर्मूला बेस्ड एप्लीकेशन आ जाता है कि आपको पूछ लेगा कि एंटीलॉग लेके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वैल्यू बता दो, एक साथ क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको टाइम लग सकता है। आप 45 मिनट्स में 45 क्वेश्चन लेके चले टारगेट, इससे क्या होगा, आपका स्पीड बढ़ेगा। physics में गलती क्या होती है, physics में बच्चे मतलब क्वेश्चन जो होते हैं क्वेश्चन इजी ही आएंगे लेकिन ट्रिकी आएंगे, ठीक है। तो आपको सोचना पड़ सकता है कि क्या है इसका जो लॉजिक है क्या है। तो ट्रिकी क्वेश्चन के लिए क्या आपको टाइम चाहिए। आपने जब 45 मिनट्स में पेपर कर लिया, ठीक है, तो आपके पास एक्स्ट्रा 20 मिनट बच जाएंगे। आपने physics के लिए अगर एक घंटा दस मिनट अलॉट किया है, 70 मिनट्स अगर आपने अलॉट किया तो आपको 20 मिनट्स आपको बच जाएंगे, जिसमें आप सारे के सारे क्वेश्चंस आपने वापस से रिव्यू कर सकते हो, ठीक है। वापस से आप हर एक क्वेश्चन को देख सकते हो, हर एक क्वेश्चन पे आप जाके उस क्वेश्चन को ढंग से वापस री रीड करके, मतलब वापस रीड करके उसको रिविजिट कर सकते हो कि हाँ मैंने सही किया है गलत किया है, फिर मार्क कर सकते हो। तो घाई गड़बड़ में मार्किंग में गलत हो जाएगी और आपको जो है कुछ क्वेश्चन में सिली मिस्टेक हो सकती है। तो इस टेक्निक से सिली मिस्टेक हम लोग कम कर सकते हैं, जितने कम सिली मिस्टेक होंगे उतना अपना स्कोर जो है ज्यादा बढ़ेगा, ठीक है। अब आते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे। बहुत लोग बोलते हैं प्रीवियस ईयर से कितने क्वेश्चन आए, तो प्रीवियस ईयर से 35 क्वेश्चन ऐसे के ऐसे उठ के आए। मतलब मैं बता रहा हूँ नाइनटीन ऑलमोस्ट 1995 के बाद से ऑलमोस्ट जितने पेपर्स हुए सारे में से कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन जरूर आपको मिलेगा। तो 35 क्वेश्चन आपको ऐसे ही मिल जाएंगे। तो आपको इसलिए मैंने बताया था फर्स्ट पॉइंट में ही कि आपको दो बार जो है पूरा 32 ईयर सॉल्व करना है। तो 35 क्वेश्चन के करीब आपको मिल गए थे और बाकी क्वेश्चंस भी उसी टाइप के थे लेकिन थोड़े से मॉडिफाइड थे, ठीक है। तो आप सोच सकते हो 35 क्वेश्चन उसी टाइप के जो प्रीवियस ईयर में थे, ठीक है। 35 क्वेश्चन उसी टाइप के जो आपको प्रीवियस ईयर में आपको मिले थे, ठीक है। 35 इंटू आपको कितना हो गया, 35 इंटू आपको 4, ये आपके 140 मार्क्स आपको यहाँ पे सिक्योर हो जा रहा है अगर आपने ढंग से physics वाले सेक्शन को, प्रीवियस ईयर सेक्शन को ढंग से किया। अगर आप प्रीवियस ईयर को दो बार करते हो, ठीक है, टू बार, टू टाइम्स आप करते हो तो आपको जितने चैप्टर्स है आपको बहुत कम टाइम लगेगा, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस ज्यादा होते नहीं है, पर चैप्टर सिक्सटी सेवेंटी क्वेश्चन से आपको देखने को मिलेंगे। और आपको पता है कि ऑलमोस्ट कितने 20 चैप्टर के करीब आपको मिलेंगे। तो आपको 20 चैप्टर करने हैं, 20 चैप्टर, और आपको 2 टाइम्स करना है, ठीक है, सारे चैप्टर्स। तो आपको उस हिसाब से टाइम सेट करके आपको पूरा पेपर करना है। और प्रीवियस ईयर को आपको किसी भी हालत में पी वाई क्यू को नेग्लेक्ट नहीं करना है, ठीक है, नेग्लेक्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। कंसेप्ट समझ के उसको सॉल्व कीजिए, ठीक है। और मैं आपको बता रहा हूँ कि बहुत लोगों को बोलेंगे कि 10 टू 12 ईयर्स से कीजिए, लेकिन अगर आपका टाइम है, अभी टाइम है आपके पास, अभी से आप 32 ईयर्स की जो बुक है, देखिए 32 ईयर्स की बुक है, 32 ईयर्स की, उसे आप पूरा लगाइए पूरा, ठीक है, उसे आप पूरा सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो इससे आपको केमिस्ट्री में और physics में सेम पैटर्न फॉलो करना है। केमिस्ट्री में थोड़ा जो हमारा जो ये होगा, हमारा अटेम्प्ट होगा टू सॉल्व फिजिकल, वो थोड़ा डिफरेंट होगा फिजिकल और इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक। और physics में तो पूरा आपको ऐसे ही जब प्रिपेयर करना है जैसे मैं आपको अभी बताया है, जिसमें आपको ज़्यादा फोकस करना है थियरी पे और बेसिक न्यूमेरिकल्स, ठीक है, बेसिक न्यूमेरिकल्स, क्योंकि बेसिक अगर आपको क्लियर नहीं है न्यूमेरिकल्स में, आपको पता नहीं है कि जी का value G M by R square होता है, तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते, कोई भी न्यूमेरिकल आप सॉल्व नहीं कर सकते, चाहे कितना ही इजी न्यूमेरिकल आ जाए, आपको सिर्फ आर का वैल्यू पुट करना हो, मास का वैल्यू पुट करना हो, आपको जी का वैल्यू दिया हो, तभी आप सॉल्व नहीं कर पाओ जब तक, जब तक आपको फॉर्मूला याद ना हो। तो आप फॉर्मूला शीट्स भी बना सकते हो, मैं आपको फॉर्मूला शीट्स बना के दूंगा भी अभी आगे जाके, जब हम physics पे कुछ टेस्ट लेंगे तो आपको मैं फॉर्मूला शीट दूंगा, उसी पे क्वेश्चंस NEET में आएंगे। गिन के हर चैप्टर में 20 से 30 इंपॉर्टेंट फॉर्मूले होते हैं जो शॉर्ट ट्रिक सब मिला के, ठीक है। आपको ऐसे 20 चैप्टर से आपका 20 चैप्टर आपके पास ऐसे पड़े हुए हैं, 20 इंटू ट्वेंटी आपका ऑलमोस्ट 500 से ज्यादा फॉर्मूला आपको नहीं मिलेंगे। मैक्सिमम फॉर्मूला आपको जो मिलेंगे वो है 500 फॉर्मूला, उससे ज्यादा फॉर्मूला आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो आप आराम से इस फॉर्मूला रट सकते हो, रट लो, ठीक है। के की वैल्यू क्या है, जी की वैल्यू। हाँ, और एक और बात, आपको जो कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू है उसको आप जितना ज्यादा रटोगे, मतलब जितना ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपको कांस्टेंट की वैल्यू याद हो जाएगी। बहुत लोग बोलते हैं कि कभी कभी हम के की वैल्यू भूल जाते हैं, nine into ten power nine, कुछ लोग बोलते हैं हम जी की वैल्यू भूल जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे जो वैल्यूज है वो आपको भूलनी नहीं है। जो स्टीफन्स कांस्टेंट होता है, स्टीफन्स कांस्टेंट, उसकी वैल्यू बहुत कम बच्चों को याद होती है, ठीक है। तो याद करनी है स्टीफन्स, स्टीफन्स कांस्टेंट की वैल्यू, ठीक है। तो ये जो अलग अलग वैल्यू है, बी जो होता है आपको पता होगा, वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ में जो बी होता है, lambda T is equal to B, lambda M T is equal to B, इसकी वैल्यू बच्चों को याद नहीं होती। तो ये वैल्यू आपको याद कर लेनी है, क्योंकि फाइनल्स में कभी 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 क्वेश्चन में ये वैल्यू दी नहीं होती है, तो आपको यहाँ से फायदा हो जाएगा और आप बाकी लोगों से लीड ले जाओगे। तो ये था पूरा physics सेक्शन का एनालिसिस। अब हम देखेंगे इसके बाद केमिस्ट्री का एनालिसिस, बायो का हम एनालिसिस देख चुके हैं। केमिस्ट्री में हम डिटेल में देखेंगे कि ऑर्गेनिक हमें कहाँ तक पढ़ना है, कौन सा बुक रेफर करना है, इनऑर्गेनिक कहाँ से पढ़ना है, फिजिकल के लिए एनसीईआरटी रेफर करना है या नहीं। फिजिकल के जो आपको फिजिकल के एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है अभी से, आप पहले इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक की पढ़िए, और फिजिकल की जो एनसीईआरटी है मैं आपको उसके सारे हाईलाइटेड पॉइंट्स का आपको पीडीएफ भी दे दूंगा, ठीक है, और आपको मैं वो करा भी दूंगा, याद भी करा दूंगा कि कहाँ कहाँ से सिर्फ फिजिकल केमिस्ट्री में एनसीईआरटी पढ़नी है हमें, ठीक है। तो उस पर हम लेक्चर्स भी लेंगे और उसको हम कवर कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, तब तक पढ़ते रहिए, बाय बाय।